क्यों नहीं खोले जाते Tajmahal के वो बाईस कमरे? क्या है उन कमरों के पीछे के बंद दरवाजे का राज? आखिर क्यों उठ रही है उन कमरों को खुलवाने की मांग? क्या सच में उन बाईस कमरों में है हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियां? जानने के लिए बने रहिए वीडियो के अंत तक। Tajmahal दुनिया के सात अजूबों में से एक है। इतिहास की बात करें तो तीन सौ इक्यानवे साल पुराना है ये मकबरा, जिसके बाईस कमरे कभी नहीं खोले जाते। मगर अब उन बाईस दरवाजों के पीछे के राज से जनता पर्दा उठाना चाहती है। जनता जानना चाहती है कि आखिर क्यों नहीं खोले जाते वो बाईस कमरों के दरवाजे। Tajmahal जो एक प्यार की निशानी है, जिसे मुगल सम्राट शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज की याद में बनवाया था। इस खूबसूरत इमारत को बनवाने में लगभग बाईस साल लग गए थे और अब बाईस साल में बने इन बाईस कमरों को खोलने की मांग आई है। बता दें कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में एक मामला दर्ज किया गया है, जिसमें कहा गया कि Tajmahal के बाईस कमरे खोले जाए ताकि मालूम चल सके कि उसके भीतर देवी देवताओं की मूर्ति और शिलालेख है या नहीं। वाराणसी के ज्ञानवापी मस्जिद, काशी विश्वनाथ मंदिर विवाद के बीच अब आगरा का Tajmahal भी चर्चा में है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में Tajmahal को लेकर एक याचिका दायर की गई है, जिसमें कहा गया कि Tajmahal के बाईस कमरे खोले जाए ताकि उन कमरों के पीछे की सच्चाई का राज मालूम चल सके। यह याचिका डॉक्टर रजनीश सिंह ने दायर की है कि एएसआई की टीम Tajmahal के बाईस कमरों की जांच करे। सब लोग दावा कर रहे हैं Tajmahal एक मंदिर था जहां उन बाईस कमरों में देवी देवताओं की मूर्ति होने की आशंका है। तीन सौ इक्यानवे साल से जिसे प्यार की निशानी मानते हैं, आज उसी निशानी के कारण देश में विवाद गहरा रहा है। आखिर बार इन कमरों को उन्नीस सौ चौंतीस में खोला गया था, तब यहाँ केवल निरीक्षण किया गया था, उसके बाद से ये बंद है। Tajmahal में चमेली फर्श पर यमुना किनारे की ओर जाने के लिए दो जगह सीढ़ियाँ बनी है। इन सीढ़ियों के ऊपर लोहे का जाल लगाकर बंद कर दिया गया है। बताया जाता है कि चालीस से पैंतालीस साल पहले तक यहाँ जाने का रास्ता था, लेकिन बाद में इन्हें बंद कर दिया गया। वैसे तो Tajmahal में शिव मंदिर को लेकर सवाल काफी समय से उठते रहे हैं। पहले वहाँ तेजोमय या tejo mahalaya नामक महादेव का मंदिर था। कई इतिहासकार ऐसा दावा भी करते हैं कि शाहजहां ने मंदिर तोड़कर उसकी जगह Tajmahal बनवाया था। इस बात का जिक्र इतिहासकार पी एन ओके की किताब ट्रू स्टोरी ऑफ ताज में भी किया गया था। ओक ने अपनी किताब में Tajmahal के शिव मंदिर होने से संबंधित कई दावे किए। अब इतिहास के पन्नों का सच तो तभी सामने आएगा जब बाईस कमरों के दरवाजे खोले जाएंगे।